हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं बढ़िया से होंगे, अच्छे से अपना ध्यान रख रहे होंगे और साथ में अपनी पढ़ाई को भी पूरा टाइम दे रहे होंगे। तो बच्चों, आज की क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लेने वाले हैं ज्योमेट्री का एक कॉन्सेप्ट। ज्योमेट्री में आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, चक्रीय चतुर्भुज का नाम जरूर सुना होगा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसपे कई बार सवाल पूछा गया, लेकिन वो सवाल वही स्टूडेंट कर सकता है जिसने ये कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है, जो मुझे पता है 99% लोगों ने नहीं पढ़ा हुआ होगा। तो आज की क्लास में एक बहुत ही ज़बरदस्त सा कॉन्सेप्ट लेने वाला हूं और उस पर एक सवाल भी मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगा। तो उस पर सवाल कैसे पूछा गया था पहले वो बताता हूं, ताकि क्वेश्चन पढ़ने में मजा आए। हमें कहा गया था बेटा कि यदि आपको ये चक्रीय चतुर्भुज बना के दे दिया जाए और साथ में ये भी कहा जाए कि यहाँ पे ये जो चक्रीय चतुर्भुज है उसमें लाइनें इस प्रकार हैं कि ये दोनों बाइसेक्टर है। क्लियर? यहां पर हमें दे रखा है इसका मान 12 सेंटीमीटर, इसका मान 8 सेंटीमीटर, इसका मान 16 सेंटीमीटर और इसका मान पूछा गया था। तो अब सोचिए x का मान कैसे निकालोगे, और कुछ भी नहीं दे रखा, कोई एंगल नहीं दे रखा, कुछ भी नहीं दे रखा, सिर्फ ये दे रखा है कि ये बाइसेक्ट हो रहा है। अब ये सवाल कैसे करोगे, फंस गए ना। तो ऐसे सवाल को करने के लिए आपको एक छोटी सी चीज समझने की जरूरत है। क्या वो चीज है वो मैं बता देता हूं आपको, फटाफट से ध्यान से देखिएगा। यहां पे आपको एक छोटी सी चीज समझने की जरूरत है। सबसे पहले प्रॉपर्टी समझ लेंगे तो क्वेश्चन भी आराम से हो जाएंगे। देखिएगा, प्रॉपर्टी बोलती है चक्रीय चतुर्भुज में अगर मैं कभी भी इसका नामकरण करता हूं और मैंने नाम लिख दिए इस प्रकार से, पहले प्रॉपर्टी समझ लीजिएगा, ए बी सी और डी, ठीक है। यहां पे अगर आप ये समझ लें कि ये वाला जो चतुर्भुज है, ध्यान समझिएगा, ये वाला जो चतुर्भुज है जहां पे मैं ये लिख देता हूं, एक तो ये वाला, ठीक है, ये वाला चतुर्भुज या त्रिभुज और ये वाला त्रिभुज, ये दोनों त्रिभुज आपस में जो है बेटा ये समरूप होते हैं। ये दोनों त्रिभुज आपस में हमेशा क्या होते हैं, समरूप होते हैं। तो जब समरूप हुए क्यों होंगे वो भी बता देता हूं मैं आपको। भाई इसको नाम दे देते हैं, इसको P नाम दे दिया, इसको क्या नाम दे दिया बेटा अपन ने, P नाम दे दिया।
यहां पे इसको P नाम दे दिया। अब ध्यान समझिएगा, जो हमारी ये चाप है, इस चाप के द्वारा, और यहां पे आपने एक प्रॉपर्टी तो पढ़ी होगी, किसी भी सर्कल में आ, एक ही चाप द्वारा वृत्त की परिधि पर बनाए गए सभी कोण समान होते हैं, ठीक है। इन एनी सर्कल, ठीक है, एक फिक्स जो आपके पास में आ, आपके पास आर्क होता है, सेम आर्क के थ्रू सर्कल की सरकमफेरेंस पे एक ही तरफ बनाए गए सारे एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल। तो उसकी बात हम करने वाले। तो देखिएगा ध्यान से, अगर मैं जो है ये वाली आर्क लेता हूं, ये वाली आर्क लेता हूं, तो यहां से ये वाला जो एंगल बना, अगर ये अल्फा है तो उधर से ये वाला एंगल भी क्या बनेगा बेटा, अल्फा बनेगा। क्लियर। और साथ में दोनों त्रिभुजों में अगर मैं ये वाली लेता हूं तो यहां से ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी क्या होंगे, बराबर। देखो यहां से ये बन रहा है और यहां से ये बन रहा है, तो ये एंगल अगर बीटा है तो ये वाला एंगल भी क्या होगा, बीटा। तो इसलिए हम कह सकते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं त्रिभुज एपीबी, त्रिभुज एपीबी समरूप है किसके, त्रिभुज आपके पास में एपीबी समरूप है त्रिभुज डीपीसी के, त्रिभुज डीपीसी के समरूप है, यानी कि सिमिलर हुआ। क्लियर ये चीज, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। हमने पढ़ा था कि किसी भी दो त्रिभुजों में अगर दो दो कोण बराबर होते हैं तो तीसरा कोण अपने आप बराबर होता है, वहां पे एंगल एंगल सिमिलरिटी लग जाती है। सिमिलरली हम चाहें तो इधर वाले को भी प्रूव कर सकते हैं कि भाई यहां से ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है, अगर मैं इसको थीटा वन बोलता हूं तो ये वाला एंगल भी थीटा वन होगा, और इस वाले एंगल को अगर थीटा टू बोला जाए तो ये वाला एंगल भी क्या होगा, थीटा टू, क्योंकि इधर वाली चाप से तो ये थीटा टू और ये भी थीटा टू बराबर, और इस वाली चाप यानी कि आर्क से ये वाला भी थीटा वन और ये वाला भी थीटा वन हो गए बराबर। तो ये दोनों ट्राइंगल जो हैं जिनमें मैंने कलरिंग नहीं की है, ये दोनों भी एंगल एंगल की प्रॉपर्टी से सिमिलर है। तो हमने क्या कहा, ये भी एंगल एंगल की प्रॉपर्टी से क्या है, सिमिलर है। तो triangle APD is similar to triangle जो है बीपीसी के। तो एपीडी ट्राइंगल जो है बीपीसी ट्राइंगल के बेटा सिमिलर है। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि त्रिभुज किस तरह से समरूप हो गए। अब अगर आप देखो कि अगर यहां पे ये जो लाइन है, ये जो विकर्ण है, इसको अगर बराबर हिस्सों में बांट दे, इस वाली लाइन को अगर बराबर हिस्सों में बांट दे, तो फिर यहां एक चीज समझने वाली है कि जैसे ये लाइन बराबर हिस्सों में बटेगी तो एपी बराबर पीसी के हुआ, एपी बराबर किसके हुआ, पीसी के हुआ।
तो हम क्या करेंगे, इसका यूज करते हुए एक प्रॉपर्टी बनाएंगे। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि सवाल जो पूछा गया था उसमें देखो ये दोनों लाइनें क्या है, बराबर है, समझिएगा। तो अगर ये दोनों लाइनें बराबर होती है तो पहले मैं इसकी बात करूंगा। यहां पे हम क्या करेंगे, चूंकि समरूप है तो लिखेंगे AP upon DP, AP upon DP बराबर है AB अपॉन CD के। क्लियर? सिमिलरली अगर मैं इधर वाले ट्रायंगल्स में लिखूं तो मैं इस तरह से लिखूंगा कि PC, देखो इस वाले में हमने क्या लिया, PC, देखो <clears throat> PC लिया, PC upon PC upon PD बराबर है बेटा यहां पे AD, PC, PC उस वाले का है ना, तो BC अपॉन AD के, BC अपॉन AD के, इस तरह से हुआ। अब देखिए ये तो हो गई आपके पास में इक्वेशन वन और ये हो गई इक्वेशन टू। अब आप मेरे को ये बताइए कि दोनों ही जगह एपी और पीसी बराबर है, तो क्या मैं जो है ये कर सकता हूं क्या, क्या मैं ये कर सकता हूं क्या, एपी की जगह पीसी रख दूं या पीसी की जगह एपी रख दूं, कुछ भी कर दूं। तो मैंने क्या किया बेटा, यहां पे एपी की जगह पीसी रख दिया, तो पीसी अपॉन पीडी, भाई डीपी को पीडी भी लिख सकते हैं, बराबर एबी अपॉन सीडी के है, और पीसी अपॉन पीडी के वैल्यू इक्वेशन वन से उठा के यहां पुट कर दी। क्या पुट कर दी, बीसी अपॉन एडी और बराबर में एबी अपॉन सीडी है। तो जब मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई करवाया तो मेरे पास में एक रिलेशन बन के आ गया कि बीसी इंटू सीडी बराबर है बीसी इंटू सीडी बराबर है एबी इंटू एडी के। ये रिलेशन बन के आया। अब अगर मैं इसको समझूं तो ध्यान से देखिएगा, मैं एक अलग ही लाइन से जो है इसको शो करने की कोशिश करता हूं ताकि आपको दिखे। ए बी इंटू एडी, देखो ये लाइन है ना, ए बी इंटू एडी हो गई ए बी इंटू एडी, और इधर क्या है आपके पास में बी सी इंटू एडी के, बीसी इंटू सी डी के, तो बीसी इंटू सी डी के। तो इसका मतलब इन दोनों का मल्टीपल इन दोनों के मल्टीपल के क्या होता है बेटा, बराबर होता है। इन दोनों का मल्टीपल इन दोनों के मल्टीपल के बराबर होता है। ध्यान देना, ये जो दो टुकड़े थे उसके दोनों तरफ ये और इसके इधर दोनों तरफ का मल्टीपल हमेशा बराबर होता है। तो अब मैं बात करता हूं अपने सवाल की। हमने अभी पढ़ा कि ये जो बराबर टुकड़े हैं, ठीक है, इस बराबर टुकड़े के इधर और इधर, यानी कि इन दोनों का मल्टीपल इन दोनों का मल्टीपल जो है वो बराबर होगा इन दोनों के, इसके और इसके मल्टीपल के, यानी कि गुणांक के बराबर होगा। यानी कि 12 को 8 से गुणा करने पर जो वैल्यू आएगी वो 16 इंटू एक्स के बराबर होगी। तो 16 इंटू एक्स बराबर 12 इंटू आठ के। क्लियर? ये चीज समझ में आ गई होगी। तो यहां पे आपको क्या करना है, काटना है। 8 से काटा दो बार और 2 से काटा छह बार, तो x का मान कितना आया, 6। ये आपका आंसर। अगर आपको ये प्रॉपर्टी पति, पता होती तो मात्र जो है आप तीन सेकंड में सवाल को कर सकते थे। बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे में सोलह का भाग लगाओ, छह आपका आंसर। तो ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी हो वो हम इस Think Without Ink वाले कॉन्सेप्ट क्लास में देखेंगे। अभी मैं इस पे आपको एक एग्जाम्पल भी देता हूं ताकि आपको ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आप इजीली कर पाओ। मान लीजिए एग्जाम में जो है यहां पे ये दोनों भुजाएं बराबर दे रखी है और साथ में आपसे कहा गया है कि ये वाली भुजा है 24, ठीक है, और ये वाली भुजा जो है वो आपको दे रखी है 48 और ये वाली भुजा 36 दे रखी है, तो आपको ये वाली भुजा का मान निकालना है। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और इसका आंसर क्या होगा। अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में जो है लाइक और शेयर तो बनता ही है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।